Hello students, welcome to UPCISS. तो जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि हम इस वीडियो में सर्टिफिकेट के बारे में देखेंगे कि अगर आपने कोर्स कंप्लीट कर लिया है, चाहे आप ADCA course हो या फिर tally course हो, इसमें से अगर आपने कोई भी कोर्स कंप्लीट कर लिया है, कोर्स कंप्लीट करने के बाद में अगर आप सर्टिफिकेट चाहते हैं कि सर्टिफिकेट भी मिल जाए तो ये भी पॉसिबल है। चलिए इसके बारे में हम आगे बात करते हैं इस वीडियो में कि आपको सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा, उसकी क्या प्रोसेस है और क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो उससे पहले यहाँ पर आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दें कि अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल UPCISS पर Ms Word, Ms Excel, यहाँ पर आप देख सकते हैं MS Word, MS Excel and Ms-PowerPoint, Adobe Photoshop, ये सारी सीरीजें जो हैं ये कंप्लीट अपलोड हो चुकी हैं, बेसिक से एडवांस तक की पूरी कंप्लीट, ठीक है। और साथ ही साथ CorelDRAW X7 जो कि ग्राफिक्स से रिलेटेड है, ये IT smart world हमारा दूसरा चैनल है, यहाँ पर आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी पूरी कंप्लीट। और बाकी Tally ERP 9 तो आपको पता ही है, UPCISS YouTube dot com. और बाकी अभी करंट टाइम में ओ लेवल की जो क्लासेस हैं वो चल रही हैं रनिंग में, ठीक है। तो ये तो बात होगी जो वीडियो लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं आने वाले दिनों में, इन द कमिंग डेज, ठीक है। तो यहाँ पर टैली प्राइम की सीरीज जो है ये आपको हमने बताया था कि ये 2022 तक आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ इसके बाद में टैली प्राइम पहले अपलोड होगी, उसके बाद में वेब डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट की पूरी सीरीज होगी जो कि बेसिक से एडवांस लेवल तक की होगी विद पीडीएफ नोट्स, ठीक है। और ये पूरा टोटली free होगा, चाहे वो वीडियो लेक्चर हो या फिर पीडीएफ नोट्स हो, सारा कंटेंट free रहेगा। बाकी जो हमारा दूसरा चैनल है IT smart world, तो यहाँ पर आपको Adobe Illustrator and Blender 3D animation software की सीरीज आपको IT smart world पर मिलेगी। IT smart world ये ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड है, जहाँ पर आपको Adobe Illustrator and Blender 3D animation software ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ये भी पूरा बेसिक से एडवांस लेवल तक होगा। चलिए तो यहाँ पर अब बात करते हैं सर्टिफिकेट के बारे में, जिसके ऊपर ये वीडियो है पूरा। और यहाँ पर उससे पहले आपको बता दें कि हमारा इंस्टीट्यूट जो है वो UPCISS computer education जो कि रजिस्टर्ड है, NISO certified है। तो ये हमारा इंस्टीट्यूट जो है ये NISO Certified Institute है, यानी कि अगर आप सर्टिफिकेट ADCA का हो या फिर Tally का हो, अगर आप हमारे संस्था के थ्रू सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो इसे आप पूरे इंडिया में किसी भी स्टेट में किसी भी गवर्नमेंटेड या फिर प्राइवेट जॉब में हंड्रेड परसेंट लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और साथ ही साथ ये जो रिजल्ट है ये ऑनलाइन भी अपलोड कर दिया जाएगा। इसकी Official Website है upciss.com, सिर्फ upciss.com ये इसकी Official Website है UPCISS की। बाकी अभी तक आप जो नोट्स वगैरह डाउनलोड करते थे वो upcissyoutube.com वो नोट्स के लिए है एजुकेशनल, और बाकी Official Website upciss.com है, तो यहाँ से आप अधिक जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हम बात कर रहे थे सर्टिफिकेट की। तो सर्टिफिकेट के लिए यहाँ पर आपको इस ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करना है, Jitendra U P C S S at the rate Gmail dot com. इस मेल आईडी पर आपको मेल करना है। अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो यहाँ पर आपको ये मेल में लिखना होगा। अगर आपको Tally का सर्टिफिकेट चाहिए या फिर ADCA का, तो ये चीज़ यहाँ पर आपको टाइटल में लिखनी होगी मेल के, ठीक है। मेल में आप यहाँ पर टाइटल डालेंगे, यानी कि सब्जेक्ट में आपको रखना है ये चीज़, और बाकी मैसेज बॉडी में आपको ये चीज़ लिख करके सेंड कर देनी है। तो यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो बता दी जाएगी। बाकी थोड़ी बहुत यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आपको ADCA course का सर्टिफिकेट चाहिए जो कि ट्वेल्व मंथ का होगा, यहाँ पर आपको हाई स्कूल और इंटर में से कोई भी एक मार्कशीट का आप सॉफ्ट कॉपी भेजेंगे, ठीक है, मेल पर, इसी मेल पर भेजेंगे। आधार कार्ड हो गया और पासपोर्ट साइज का एक फोटो भेजेंगे, ठीक है। तो ये डिटेल होगी ADCA के लिए। Tally के लिए भी सेम है, लेकिन यहाँ पर इंटर का सर्टिफिकेट या फिर ग्रेजुएशन होनी चाहिए, तभी आपको Tally का जो सर्टिफिकेट है वो प्रोवाइड करेंगे। और इसका जो ड्यूरेशन है वो सिक्स मंथ का है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो Tally का कोर्स है ये इसका जो सर्टिफिकेट होगा वो ADASM से होगा, advance diploma in accounting system management, advance diploma in accounting system management इस नाम से इसका सर्टिफिकेट होगा। और बाकी यहाँ पर ये बैंक डिटेल आपके सामने है, यहाँ पर अकाउंट नंबर, IFSC कोड और ये QR कोड है, UPI पे कर सकते हैं आप। फिलहाल अभी आपको पे करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो उसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले तो इस मेल आईडी पर आपको कॉन्टैक्ट करना है, Jitendra UPCISS at the rate Gmail dot com पर। उसके बाद में आपको उसी मेल पर रिप्लाई कर दिया जाएगा और रिप्लाई करने के बाद जब आप पेमेंट करेंगे, अब इसका पेमेंट क्या होगा, सर्टिफिकेट का जो चार्ज होगा वो क्या होगा, वो आप जब मेल करेंगे तभी ये जानकारी आपको दी जाएगी। और पेमेंट करने के बाद में आपका जो सर्टिफिकेट है वो चार से पाँच दिन, ठीक है, यहाँ पर आप मान के चलिए मैक्सिमम फाइव वर्किंग डेज में आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। सर्टिफिकेट जो मिलेगा वो पीडीएफ फॉर्म में मिलेगा, आपको उसे फोटो पेपर पे किसी शॉप से प्रिंट करवा लेना है, लेमिनेट करवा लेना है। और बाकी उस रिजल्ट का स्टेटस आप ऑनलाइन भी चेक कर सकेंगे UPCISS dot com website से। तो यहाँ पर आई थिंक सर्टिफिकेट से रिलेटेड सारी क्वेरी क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको ADCA course या tally course का सर्टिफिकेट चाहिए तो वो भी आप प्राप्त कर सकते हैं हमारे इंस्टीट्यूट UPCISS के थ्रू। तो जैसा कि आपको पता है यूट्यूब चैनल UPCISS के बारे में और जो एजुकेशनल वेबसाइट है UPCISS YouTube dot com के बारे में, और जो लोग ऑफलाइन विजिट करना चाहते हैं, अगर वो लोकल से हैं, लोकल से कहने का मतलब ये है कि अगर वो लखीमपुर से हैं या फिर लखीमपुर के आसपास किसी भी सिटी से हैं तो वो चाहे तो यहाँ पर ऑफलाइन विजिट कर सकते हैं। Nighasan road near Paliya bus stand, Lakhimpur Kheri, Uttar Pradesh, India. तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। यहाँ पर आई थिंक सर्टिफिकेट से रिलेटेड जो भी क्वेरी थी क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर जो हमने मेल आईडी बताई है Jitendra U P C S S at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.